अलो गाइज विल्कम बैक तो कुष्णा अनुवेशन आज हम काना जी का ब्यूटिफुल इजी नेट ड्रेस के चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए हमने लिया है नेट का कपड़ा लेस्ट वाइट और एक अस्तर के लिए है कपड़ा जो अरगंडी का कपड़ा है इसका वीर्थ है सारे चालिज और लेंध है चालिज इसको परिस साइट से पोल्ड करेंगे कि अप्तरह नेट और अस्तरई दुनों करके इसा इसाइट से पयल्ड करेंगे ये जोल्ड आउस्तर के साथ से कप्रह में इसको आटेज कर लेए track and करने के पास देए लेस को पहले अंदर के तरफ से कपड़े को फोल्ड करेंगे और लेस रखेंगे इसके हमारी प्रेसिंग आगे और पीछे दुनों यह चीहाद में पीछे में हमारे कप्राची से प्रेसिंग आता है अगे लेस लगा लेंगे लेस की चोड़ाई ज्यादा है तो हमको दोनों साइट से शिलाई करेंगे और अब हम भरें इसमें चुन नट चुन टेटेरी इच पर भरना है आपने अन्टास से लिए नट बर देती हूं कि लापना पर ले लिजीए गार देटरी जान लाएं तो लेका तो हम परेंगे तो फेले यह लगा और पीज्टेरीन देखना है आपको भूखर सब्सक्राइब करें पर तरह अपने नहीं बैठाना है अपने पर जाएगा कि इतना अच्छा से मरे चुनिक लग गया तो सरकल अच्छी से आगया है अच्छी कि अच्छी से आगया है अच्छी से चुनिक लग गया है अब बनाएंगे चुली इसके लिए लेंगे तपरा तीन इंच लेंगे और त्यारा इंच के लंबाई है इसको हम दो पॉल्ड करेंगे सीधर साइटा मरा अंदर रहे हैं उल्टा साइट से इसको हम सिलाई लगा लेंगे अच्छी से चुनिक के मदद से या किसी चीच तो पलत लेंगे पलतने के बाद से हम इसको पॉल लगाएंगे यह साटन रिबन है तो डोनों की नारी में शाटन रिबन इसमें लगाएंगे हम अच्छे से पीजिसी में आती है अच्छे लिए इसको परावर करके दूपीश में कट कर लेंगे और इसे पीजिसे सिलाई कर देंगे हमारे चोली डेटी हो चुकी है अब इस प्राउन पेने धेर में हम लगाएंगे कमट का बेल्ट बेट लगाने की मैंने प्रावर करके बनाएं यहीं में साटन दिबन लगाया किसे आज़के साटन दिबन आएगा तो अच्छा दिखेंगे इसमें डालेंगे अन्मेक दूरी मेरे पास वाइट कर दूरी नहीं थी जोल्डन थी इसमें बोल्डन दावड़ी आप वाइट यह कुपर की आप करके इसान लगालेंगे और हमके इसमें चोली अड़के कर देंगे तरह आब सेmakої खेंगे प्रसिस का टेज कर ला है प्रसिस का टेज कर ला है अब यह आट टेज यह देकि अमरे ड्रेस बन के टेयर होगिया पहुत ही एजी है बनाने हो गोजल भी बन चाता है निट कर देज थाइंक यूब बाचिंग आमाले चानल गुल्स फसक्ता प्राचें करहती रिज जी जी घप कर सक्या है आक्यो